तो बच्चों, हम सीखने जा रहे हैं त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल एक वृत्तीय क्षेत्र का वह भाग, एक वृत्तीय क्षेत्र का वह भाग जो दो त्रिज्याओं एवं संगत चाप से घिरा परिबद्ध हो, उस वृत्त का त्रिज्यखंड कहलाता है। दो त्रिज्याओं एवं संगत चाप से घिरा हो, उस वृत्त का त्रिज्यखंड कहलाता है। लघु चाप एवं त्रिज्याओं से घिरा क्षेत्र लघु त्रिज्यखंड एवं दीर्घ चाप एवं त्रिज्याओं से घिरा क्षेत्र दीर्घ त्रिज्यखंड कहलाता है। तो वृत्त को दो भागों में कैसे बांटा गया? लघु चाप एवं त्रिज्याओं से घिरा क्षेत्र लघु त्रिज्यखंड एवं दीर्घ चाप एवं त्रिज्याओं से घिरा क्षेत्र दीर्घ त्रिज्यखंड कहलाता है। कोण थीटा वाले त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, यदि हम इस लघु त्रिज्यखंड के कोण को थीटा ले लें तो इस कोण थीटा वाले त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या होगा? थीटा बटे 360 पाई आर वर्ग। चूँकि पूरा वृत्त का कोण 360 अंश है, उसके कुछ भाग को, कुछ त्रिज्यखंड को हम लेने जा रहे हैं, वो कितना है? यदि केंद्रीय कोण थीटा है तो इससे संबंधित त्रिज्याओं और चाप द्वारा घिरा क्षेत्र का क्षेत्रफल उस थीटा के बटे 360 करके इस संपूर्ण वृत्त के क्षेत्रफल का गुणा करके प्राप्त किया जाता है। जैसे कि कोण थीटा वाले त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल थीटा बटे 360 पाई आर वर्ग है। इसी प्रकार आइए देखते हैं वृत्तखंड। वृत्तखंड क्या है? एक वृत्तीय क्षेत्र का वह भाग, एक वृत्तीय क्षेत्र का वह भाग जो जीवा एवं संगत चाप से घिरा परिबद्ध हो, जीवा एवं संगत चाप से घिरा परिबद्ध हो, उस वृत्त का वृत्तखंड कहलाता है। इसमें भी अब दो भागों में बढ़ जाता है, जीवा के कारण वृत्त दो खंडों में बढ़ जाता है। तो जीवा एवं लघु चाप से घिरा क्षेत्र, जीवा एवं लघु चाप से घिरा क्षेत्र लघु वृत्तखंड तथा जीवा एवं दीर्घ चाप से घिरा क्षेत्र दीर्घ वृत्तखंड कहलाता है।
अब आइए देखते हैं कि इस वृत्तखंड ए पी बी का क्षेत्रफल हम कैसे निकाल सकेंगे। इस वृत्तखंड ए पी बी का क्षेत्रफल यदि हमें निकालना है तो हम दो त्रिज्याएं खींचते हैं जो ओ ए और ओ बी हैं। अब हमें एक त्रिज्यखंड मिला है O A P B. O A P B वास्तव में क्या है, एक त्रिज्यखंड है। हम इस त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल में से यदि इस त्रिभुज ओ ए बी के क्षेत्रफल को कम कर दें, घटा दें, तो हमें वास्तव में इस वृत्तखंड ए पी बी का क्षेत्रफल प्राप्त हो जाएगा। तो आइए देखते हैं, वृत्तखंड ए पी बी का क्षेत्रफल बराबर त्रिज्यखंड ओ ए पी बी का क्षेत्रफल ऋण त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल। इस तरह से चूंकि हम त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल तो जानते हैं, यदि केंद्रीय कोण थीटा है तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर वर्ग ऋण त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल हम यदि घटा देंगे तो हमें वृत्तखंड ए पी बी का क्षेत्रफल प्राप्त होगा। धन्यवाद।